Good morning students, welcome to my channel Vigyan World. Students आज हम करेंगे pH scale, next topic tenth class का हमारा second chapter acid bases and salts हम कवर कर रहे हैं। हमने पिछली वीडियो में किया था सिमिलरिटीज़ एसिड्स और बेस में कि उनमें कॉमन कॉमन प्रॉपर्टीज़ क्या हैं। तो आज है हमारा पीएच स्केल। तो पीएच स्केल क्या होता है स्टूडेंट्स? ये एक ऐसा स्केल है जो कि it varies from zero to fourteen, ठीक है, और सेवन जो इसमें पीएच होगी इट रिप्रेजेंट्स न्यूट्रल सॉल्यूशन, और एसिडिक करेक्टर जो है वो इंक्रीज होगा सात से जीरो की तरफ, ठीक है। Acidic character increasing, acidic nature बोल सकते हैं आप, acidic nature increasing towards zero and towards fourteen basic nature increasing. Okay, इस तरफ जो है सात से जीरो की तरफ हाइड्रोजन आयन आपके बढ़ रहे हैं इस साइड, और इस साइड आपके बढ़ रहे हैं हाइड्रोक्साइड आयन। तो सात पे बराबर होती हैं दोनों चीज़ें, हाइड्रोजन आयन और हाइड्रोक्साइड ना आयन, तो ना ही वो सोल्यूशन एसिडिक होगा ना ही बेसिक होगा, सेवन पे होगा न्यूट्रल। जैसे हमारा ब्लड है, वाटर होता है, प्योर वाटर, वो न्यूट्रल होता है। तो फोर्टीन पे जितना जाएँगे इस तरफ ओ एच आयन ज़्यादा होते चले जाएँगे, इस तरफ हाइड्रोजन आयन ज़्यादा होते चले जाएँगे, जितना इधर जाएँगे उतना एल्कलाइन नेचर बढ़ता है, एल्कलाइनिटी बढ़ती है, जितना इधर जाएँगे उधर एसिडिक नेचर बढ़ता है। तो फोर्टीन पे हम एग्जाम्पल ले सकते हैं, जैसे एन ए ओ एच का, ये एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग बेस है। इधर हम एग्जाम्पल ले सकते हैं एच सी एल का, जो कि बहुत स्ट्रॉन्ग एसिड है, ठीक है। अब एक क्वेश्चन आ जाता है स्टूडेंट्स कि इधर हाइड्रोजन आयन है, इधर हाइड्रोक्साइड आयन है, तो क्या इस पोर्शन में हाइड्रोजन आयन बिल्कुल नहीं होते? होते हैं स्टूडेंट्स। हम देखो ओ एच को, इनका सभी का सॉल्यूशन होता है, ये ड्राई नहीं होते प्रेजेंट, तो सॉल्यूशन है तो एक्वस फॉर्म में है, एक्वस है तो वहाँ पे वाटर होगा, क्या होगा वहाँ पे वाटर है तो हाइड्रोजन आयन होंगे, हाइड्रोजन आयन है तो वो कैसा होना चाहिए, एसिडिक होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है, थोड़े बहुत वाटर मॉलिक्यूल, क्योंकि ज़्यादातर वो डिजोल्ड है, सोडियम एक्वस है, तो इस इतने से ऐसा नहीं होगा कि वो एसिडिक बन जाए, बेसिक नेचर आपकी प्रेजेंट होगी क्योंकि वहाँ पे हाइड्रोक्साइड आयंस ज़्यादा हैं। तो ये है आपका पीएच स्केल। अब पीएच स्केल में जो सबसे मेन बात हमारी रह गई है वो क्या है, पीएच क्या होता है। पीएच होता है students, P means power, Potenz word लिया गया है, ये एक जर्मन से लिया गया है ये word Potenz, Potenz means power, पोटेंस से आपका पावर है और किसकी है ये potency, power of hydrogen ions. Hydrogen ions की पोटेंसी क्या है? हाइड्रोजन आयंस जो हैं कितने हैं, जितने ज़्यादा हाइड्रोजन आयन उतना स्ट्रॉन्ग एसिड होता है। तो ये होती है पावर ऑफ हाइड्रोजन आयंस। तो एच से हाइड्रोजन आयन, पी से पावर। तो ये होता है आपका पीएच स्केल, जो आपका ये जीरो टू फोर्टीन वेरी करता है, ठीक है। तो इसमें आपका आता है <clears throat> एक लेबोरेटरी में देखा होगा आपने, नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिएगा। पीएच स्केल से रिलेटेड आता है, इसको डिटरमाइन करने के लिए यूज़ करते हैं पीएच पेपर। हो सकता है आपके टीचर ने आपको ये करवाया भी हो, प्रैक्टिकल भी आएगा आपकी टेंथ की इसमें प्रैक्टिकल फाइल में है। तो पीएच पेपर आता है। पीएच पेपर इस तरीके का एक पेपर होता है, स्ट्रिप सी होती है, जैसे आपने लिटमस पेपर देखा होगा, लिटमस पेपर जैसा ही होता है ये, सिंपल सा आपने देखा होगा। तो ये पीएच पेपर है ना, अ, मतलब ये बहुत सारे इंडिकेटर से मिलके बना होता है, यूनिवर्सल इंडिकेटर्स होते हैं इसमें। तो कैसे पता लगेगा इससे? ये फाइंड आउट करेगा कि किस सॉल्यूशन की पीएच कितनी है, एसिडिक है वो या बेसिक है या न्यूट्रल है। पीएच डिटरमाइन करने के काम आता है। PH paper is used to determine pH of any solution, use to determine pH of any solution. किसी भी सॉल्यूशन की पीएच को ये डिटरमाइन करता है। कैसे डिटरमाइन करता है? बाय प्रोड्यूसिंग कलर। ये कलर प्रोड्यूस करेगा। तो जैसे ही आप इसको किसी सॉल्यूशन में डिप करेंगे, डिप करने के बाद आप इसको देखेंगे तो इसमें अलग-अलग कलर आ जाते हैं। तो कैसा कलर आएगा उसके बेसिस पे, अ, you can find out the acidic और basic nature of the solution, कि उसकी पीएच क्या है वो आप पता लगा पाएँगे। अब देखिए कलर कैसा आता है। Look at this picture students, you can see easily. ये देखिए आप जीरो से चौदह की तरफ, तो जितना एसिडिक नेचर ज़्यादा होगा टुवर्ड्स जीरो, देखिए रेड कलर उतना ही बढ़ रहा है, और जितना बेसिक नेचर ज़्यादा होगा टुवर्ड्स फोर्टीन, ब्लू कलर उतना ही ज़्यादा होता जा रहा है। और अगर हम पीएच सात की बात करें, न्यूट्रल की बात करें, तो वहाँ पे ग्रीनिश शेड आपको दिखाई दे रही है। इधर थोड़ा येलोइश रेड है, इधर थोड़ा ग्रीनिश ब्लू है, तो वो कलर मिक्स हो रहा है। तो जितनी ज़्यादा एल्कलाइनिटी होगी सॉल्यूशन में उतना ज़्यादा ब्लू कलर, जितनी ज़्यादा एसिडिक नेचर होगी उतना ज़्यादा आपका होगा red colour. Green colour indicates neutral solution. तो यहाँ पे इन्होंने एरो से दिखाया भी हुआ है कि गैस्ट्रिक जूस जो हमारे स्टमक में रिलीज हो रहे हैं उनकी 1.2 पीएच होती है, हाईली एसिडिक होते हैं। Lemon juice 2.2 pH and pure water and blood, pure water की 7 होती है, ब्लड की 7.4, ये न्यूट्रल होते हैं। Milk of magnesia, milk of magnesia क्या होता है स्टूडेंट्स? मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, जो आपकी इनो जो होती है एंटासिड्स, एसिडिटी को कम करने के लिए जो यूज़ की जाती हैं, उनमें होता है ये milk of magnesia, magnesium hydroxide. Sodium hydroxide I can tell earlier 14 pH होती है इसकी और ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग बेस होता है। Now see this table, ये आपकी एक एक्टिविटी दी हुई है तो उसको टेबुलेट किया गया है। इसमें देखिए स्टूडेंट्स, ये कुछ सॉल्यूशंस प्रोवाइडेड हैं जिनका आपको कलर डिटरमाइन करना होगा पीएच पेपर की हेल्प से, पीएच वैल्यू पता करनी होगी और फिर उनकी नेचर लिखनी होगी कि वो एसिडिक हैं या बेसिक हैं। तो स्टूडेंट्स अगर कलर की बात करें तो वो तो आप अपनी लेबोरेटरी में पीएच पेपर की हेल्प से डिटरमाइन कर सकते हैं, मैं आपको नहीं अभी करके दिखा सकती, लेकिन अप्रोक्सीमेट पीएच वैल्यू मैं आपको बता सकती हूँ क्योंकि इनकी ऑलमोस्ट फिक्स होती है। Practically you can find out with the help of pH paper. तो अगर सलाइवा की बात करें, सलाइवा होता है मुँह में जो सोल्यूशन बनता है, हम अलाइव प्रोसेसेस में डाइजेशन जैसे पढ़ेंगे उसमें कवर अप भी करेंगे। आपके माउथ के अंदर जो एक सिक्रिएशन प्रोड्यूस होता है, लार जिसे कहते हैं हिंदी में, वो सलाइवा है। इसकी होती है स्टूडेंट 6.8 पीएच होती है। तो 6.8 अगर इसकी पीएच है तो आप यूँ समझिएगा कि इसका नेचर कैसा है, लाइट स्लाइटली एसिडिक ही है, एसिडिक ही है स्लाइटली। सलाइवा आफ्टर मिल्क जो है, आफ्टर मील सॉरी, खाने के बाद 7 हो जाएगा, तो ये कैसा होता है, ये न्यूट्रल होता है, एसिडिक ना बेसिक। लेमन जूस की 2.2 होती है पीएच। कलरलेस जो एरेटेड ड्रिंक्स हैं, कार्बोनेटेड जो ड्रिंक्स होती हैं आपकी कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह, कोल्ड ड्रिंक्स की पीएच होती है 10। कैरेट जूस जो है, गाजर का जूस 6, और कॉफ़ी न्यूट्रल के आसपास करीब वैसे 8 होती है, और टमाटो जूस 5 पे आता है। टैप वाटर आपका देखिए प्योर वाटर की 7 पीएच होती है, ना कि टैप वाटर की, तो ये थोड़ा सा बेसिक होता है। एनएओएच की मैंने बताई स्ट्रॉन्ग बेस है और ये है एक स्ट्रॉन्ग एसिड। अगर आपकी इनकी नेचर की बात करें तो 2.2 है, तो ये कैसा होगा, एसिडिक होगा, हाईली एसिडिक होगा, ये बेसिक होगा, ये acidic, basic, acidic, basic, basic and acidic. आप पता लगा सकते हैं, कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। 0 से 7 वाले, 7 से कम तक वो है एसिडिक, 7 होता है न्यूट्रल, और 7 टू 14 वो कैसे होते हैं, एल्कलाइन या बेसिक होते हैं। ठीक है, एल्कलाई और बेसिक में मैंने आपको डिफरेंस बताया था, the bases which dissolves into water they are called alkali. ठीक है, तो ये था आपका स्टूडेंट्स पीएच। पीएच स्केल के बाद हम करेंगे importance of pH in everyday life की हमारी जो daily life एक्टिविटीज़ हैं उनमें कोई हमारी बॉडी में या किसी और एनिमल की बॉडी में पीएच का कोई रोल है कि नहीं है। तो स्टूडेंट्स इसमें सबसे पहले फर्स्ट पॉइंट आता है और ऑर्गेनिज्म जो पीएच सेंसिटिव होते हैं, तो उसमें कौन कौन से आएँगे, क्या इफेक्ट होता है। देखिए जैसे हमारी भी बॉडी है, हम अपना भी एग्जाम्पल लें तो हमारी बॉडी मेनली न्यूट्रल पीएच में काम करती है सेवन के आसपास। या ज़्यादा से ज़्यादा बात करें seven to seven to eight या सेवन पॉइंट एट इस पीएच रेंज में हमारी बॉडी काम करती है। ठीक है, ज़्यादातर जो एक्टिविटीज़ हैं अंदर बॉडी के अंदर जो रिएक्शंस होती हैं उन्हें बायोकेमिकल रिएक्शंस कहते हैं। दे these reactions जो हैं वो किसमें होती हैं? सात से सात पॉइंट आठ पी एच में होती हैं। ठीक है स्टूडेंट्स तो ज़्यादातर जो ऑर्गेनिजम्स हैं लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं प्लांट्स या एनिमल्स इसी रेंज में काम करेंगे। अगर पीएच उनको, उनकी बॉडी को इस रेंज में नहीं मिलेगी या इससे कम या ज़्यादा मिलेगी तो वो उनके लिए हार्मफुल होगा। जैसे आपने पढ़ी हुई है एसिड रेन होती है, क्या होती है? एसिड रेन विच है वो पीएच ओ five point six five point six की पीएच होती है इसकी, क्योंकि जो आपकी रेन है, बारिश में एसिड्स आने लगते हैं। वो आपने नाइन्थ में पढ़ी होगी या हम आगे भी पढ़ेंगे अगली क्लासेस में, आपकी लास्ट में भी आ जाएगा जो इन्वायरमेंट के चैप्टर्स होते हैं बायोलॉजी से रिलेटेड उनमें भी आता है एसिड रेन क्या होती है। तो एसिड्स रेन में आते हैं, उसकी वजह से पीएच 5.6 से कम अगर होगी then it is considered as acidic rain ठीक है 5.6 से अगर ऊपर होगी तो एसिड रेन हम नहीं मानते। तो ये लिविंग ऑर्गेनिजम्स के सर्वाइवल के लिए अच्छी नहीं है, क्योंकि पानी जो है वो रिवर्स में जाएगा, बारिश का पानी रिवर से सी में जाएगा तो जो aquatic organisms aquatic organisms are those which lies into water तो ये एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स के लिए काफ़ी हार्मफुल होता है, वो सर्वाइव नहीं कर पाएँगे, जिंदा ही नहीं रह पाएँगे। ऐसे ही कुछ आपके प्लेनेट्स भी होते हैं, कुछ प्लेनेट्स पे एसिडिक इन्वायरमेंट है सारा ही, एसिड ही एसिड है वहाँ पे, इस वजह से वहाँ लाइफ पॉसिबल नहीं है। आपने देखा होगा, आपने सुना है, पढ़ा है कि जो अर्थ है, अर्थ पे लाइफ है, बाकी प्लेनेट्स पे नहीं है, तो इसी वजह से है क्योंकि वहाँ इन्वायरमेंट वहाँ का सुटेबल नहीं है। जरूरी नहीं है कि हर जगह ये एसिडिक इन्वायरमेंट हो, but suitability for the life is not there. तो जैसे अगर हम वीनस की बात करें तो वीनस जो आपका प्लेनेट है तो वो एसिडिक नेचर में है। वहाँ पे आपका जो ये सल्फ्यूरिक एसिड है ना, सल्फ्यूरिक एसिड, इसके क्लाउड्स बने हुए हैं, तो नीचे भी वहाँ की लैंड पे भी और वहाँ वाइट वाइट कलर के ऐसे क्लाउड्स बने हुए हैं H two S O four के। तो जो वहाँ का एनवायरनमेंट है, क्लाइमेट है, not suitable for living organisms, इस वजह से वहाँ पे लाइफ नहीं है। तो ये था हमारा पीएच सेंसिटिव ऑर्गेनिजम्स। तो ऑर्गेनिजम्स पे पीएच का काफ़ी इफेक्ट पड़ता है, they are highly pH sensitive. ठीक है, अगर हम फिर उसके बाद बात करते हैं सेकंड पॉइंट, ये हो गया हमारा फर्स्ट। सेकंड, अगर सेकेंडली हम बात करें सॉइल की, सॉइल पे क्या इफेक्ट पड़ता है स्टूडेंट्स पीएच का, तो मैं आपको बता दूँ सॉइल भी तीन टाइप की होती हैं on the basis of pH, acidic soil, basic soil और न्यूट्रल सॉइल। तो अलग-अलग टाइप के जो प्लांट्स हैं वो अलग-अलग सॉइल में ग्रो करते हैं। आप फाइंड आउट भी कर सकते हो अपनी सॉइल का, आप पता भी लगा सकते हो कि उसकी पीएच क्या है। कैसे पता लगाएँगे?
आप कोई भी मिट्टी ले लो, कहीं से भी, आप गार्डन की से ले लो या कहीं से फील्ड से आप ले सकते हैं, उसको आप पानी में घोलेंगे। जैसे ही आप उसको वाटर में डिसोल्व करेंगे और फिर उसको फिल्टर करेंगे, फिल्टर करने के बाद जो सॉल्यूशन आएगा उसमें आप पीएच पेपर डिप करेंगे। क्या डिप करेंगे स्टूडेंट्स आप? PH paper. And with the help of the colour produced on the pH paper you can determine the pH of soil. आप सॉइल की पीएच का पता लगा सकते हैं। तो ये हो गया आपका सॉइल वाला पॉइंट। फिर आपका आता है कि जो डाइजेस्टिव सिस्टम है ह्यूमन बींग्स का, उसका पीएच से क्या कनेक्शन है। डाइजेस्टिव सिस्टम ऑफ ह्यूमंस, तो ह्यूमंस का डाइजेशन कैसे लिंक करता है ये पीएच के साथ? तो मैं आपको बता दूं, अभी मैंने डिस्कस किया था कि जो सलाइवा है बिफोर मील आफ्टर मील उसकी पीएच होती है 6.8 टू 7 वेरी करती है। तो ऐसे ही हमारा जो स्टमक है, स्टमक में एचसीएल की वजह से बहुत कम पीएच होती है, वो बहुत ज़रूरी है वहाँ पे। अगर वहाँ पीएच नहीं होगी तो जैसे एचसीएल प्रोड्यूस होता है स्टमक में, तो वहाँ कुछ एंजाइम्स होते हैं वो वर्क ही नहीं करेंगे अगर वहाँ एसिडिक पीएच नहीं होगी। तो हम जो डाइजेशन का टॉपिक करेंगे in the chapter life processes, वहाँ पे डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो एंजाइम्स वो प्रॉपरली वर्क ही नहीं कर पाते in the absence of acidic environment. तो डाइजेस्टिव सिस्टम की अगर हम और बात करें तो ये जो स्टमक है ये एचसीएल यहाँ पे सिक्रिएट करता है, लेकिन कई बार ये जब ज़्यादा सिक्रिएशन होता है एचसीएल का तो ये हमारे लिए प्रॉब्लम क्रिएट करता है। हमें क्या हो जाती है, एसिडिटी, खट्टापन, खट्टी डकारें आने लगती हैं। एसिडिटी आपने पढ़ा होगा। और इसको ओवरकम करने के लिए डॉक्टर्स क्या देते हैं, एंटासिड्स देते हैं। एंटासिड्स जो हैं ये, ये मेनली मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड से बने होते हैं। किससे बने होते हैं स्टूडेंट्स? मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड से। और ये मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड को बोलते हैं हम milk of magnesia, milk of magnesia, magnesium hydroxide. जैसे इनो वगैरह जो हैं लेते हैं हम कि कितनी सारी ऐड आती हैं कि आपकी एसिडिटी और गैस छू मंतर एक इनो से, ठीक है। तो ये जो है इनो, इनो क्या करती है, एसिडिटी को कम करने के लिए लेते हैं। तो कई बार कईयों के जैसे बड़े बुजुर्ग के जैसे कहते हैं ना पेट में गैस बनती है, तो उसको आप इनो से कनेक्ट मत कीजिएगा, क्योंकि अकॉर्डिंग टू मी जो एसिड है वो आपका स्टमक में प्रोड्यूस हो रहा है। और जैसे आपकी गले तक खट्टापन आता है कई बार, वो रिफ्लक्स एक्शन होता है उसका, मतलब ऊपर की ओर आएगा ये एसिड, वो एसिडिटी है। पेट में जो कई बार इंटेस्टाइनल पोर्शन में जो पेन होता है कई बार, उसे वो बोलते हैं कि गैस बनी हुई है, तो वहाँ पे आपका ये इनो काम नहीं करेगा क्योंकि वो एसिड नहीं है वहाँ, इंटेस्टाइनल पोर्शन में कोई एसिड नहीं होता, ठीक है। तो आप इनको कनेक्ट मत कीजिएगा, that is different thing, okay, ठीक है। आपको पता होना चाहिए because you are students of science, science के स्टूडेंट्स हैं आप।
और आप Reetu मैम से पढ़ रहे हैं तो आपको बायो की इन सब बातों के बारे में ज़रूर पता होना चाहिए, ठीक है। तो साइंस के बारे में आपकी ये होगी बेसिक नॉलेज। उसके बाद आता है टूथ डिके। क्या आता है स्टूडेंट्स? टूथ डिके। आपने देखा होगा कि कईयों के जो दांत हैं, टीथ हैं, वो काफ़ी गले सड़े से होते हैं। तो वो किस वजह से होते हैं स्टूडेंट्स? क्योंकि हमारा जो फूड है, हम खाना खाते हैं या सुगरी फूड हमने लिया, शुगर ली, तो जैसे ही हम खाना खाएँगे उसके कुछ देर बाद माउथ में जो बैक्टीरिया प्रेजेंट होते हैं वो इसके साथ रिएक्ट करते हैं फूड के साथ। तो जैसे ही वो रिएक्शन करेंगे तो एक एसिड प्रोड्यूस होता है। कौन सा एसिड प्रोड्यूस होगा? कोई भी एसिड आप समझ लीजिए, अलग अलग, depends on the food substance you can eat, you eat. उसके बाद ये जो एसिड है ये हमारी जो टूथ इनेमल होती है ये उसको क्या कर देगा? कोरोड कर देगा, कोरोजन हो जाएगा आपकी इनेमल का। तो ये कोरोड कर देगा इनेमल को, ठीक है। तो वो इसलिए गले सड़े से गंदे से दिखते हैं और वो ख़त्म हो, डिस्ट्रॉय होने लग जाते हैं, डीके होने लग जाएगा आपके टूथ का। तो इससे बचाने के लिए आप क्या करेंगे? आप देखिए एसिड बन रहा है तो एसिड का न्यूट्रलाइजेशन होता है बेस से। तो आप जितनी जल्दी खाना खाएँ जल्दी से जल्दी आप क्या कर लें, ब्रश कर लें, क्योंकि जो आपकी टूथपेस्ट है, टूथपेस्ट कंटेन्स बेस, बेस होता है उसमें एल्कलाई होता है, वो आपके सारे एसिड को निकाल देगी। तो खाना खाने के बाद ब्रश कर लेनी चाहिए। अगर आप मीठा खाते हैं तो बेशक आप जस्ट आफ्टर कर लें ब्रश, लेकिन अगर आप थोड़ा खट्टा खाते हैं तो दो चार मिनट रुक के करना चाहिए, क्योंकि जो ये है एसिड है उसमें खट्टेपन में जो होगा खट्टे खाने में वो आपकी लेयर को मतलब थोड़ा उतार भी देता है। ज़्यादातर कैल्शियम वैल्शियम लॉस ही होगा इससे, टूथ से, तो वो ज़्यादा बेनिफिशियल है। दो तीन मिनट रुक के करनी चाहिए। लेकिन आप मीठा खा रहे हैं, नॉर्मल फूड ले रहे हैं, तो आप जस्ट आफ्टर कर लीजिएगा क्योंकि एसिड ना बने। तो ये था टूथ डिके। तो टूथ डिके से भी बचाते हैं। पीएच का रोल टूथ डिके में भी काफ़ी है। अगर आप ब्रश करेंगे तो ये बिल्कुल भी टूथ डिके नहीं होगा। उसके बाद आता है आपका fifth point. Fifth point last है, ये क्या होता है? डिफेंस मैकेनिज्म होता है पीएच की हेल्प से बहुत सारे एनिमल और प्लांट में। क्या होता है? Defence mechanism. Defence mechanism क्या होगा स्टूडेंट्स कि वो अपने बचाव में पीएच का इस्तेमाल करते हैं। कैसे करते हैं? जैसे मैं आपको हनी बी की बताऊं, हनी बी जो डंक मारती है, कोई भी एनिमल या प्लांट जो है वो अब मतलब दूसरे को अटैक करने के लिए नहीं करता, वो अपने बचाव में डंक मारता है या फिर दूसरे एनिमल के लिए कोई केमिकल सिक्रिएशन रिलीज करता है या ऐसा कुछ भी। तो जो हनी बी है, हनी बी जो है ये क्या करती है, एसिड रिलीज करती है अपने इसमें, जो इसकी स्टंग होती है, sting of honey bee, sting होती है उसकी, जो डंक होता है, ठीक है। तो उसमें ये क्या रिलीज करती है, एसिड रिलीज करती है, जिससे काफ़ी पेन इरिटेशन होती है।
ठीक है, तो आप इसको ठीक करने के लिए क्या कर सकते हैं, कोई भी आप बेस लगा सकते हैं, सोडा लगा लीजिए, आप साबुन लगा लीजिए, एकदम से एसिडिक नेचर उसकी कम हो जाएगी। ऐसे ही नेटल लीव्स होती हैं, नेटल का प्लांट है तो इसकी जो लीव्स हैं उनमें थोड़े जो अगर उनको टच कर लेंगे आप तो नेटल लीव्स में होता है बेस, क्या होता है, बेस होता है नेटल, नेटल लीव्स में मिथेनोइक एसिड ही होता है, सॉरी डोक लीव्स में होता है बेस, क्या होता है नेटल लीव्स में मिथेनोइक एसिड है, तो इससे भी आपको काफ़ी जलन होगी। ऐसे ही डोक प्लांट है तो डोक प्लांट की जो लीव्स हैं उनमें होता है स्टूडेंट्स बेस, तो ये नियरली, अ, आसपास मिलते हैं नेटल लीव्स, नेटल प्लांट और डोक प्लांट, ये नेचर में ही कुछ ऐसा है कि आसपास है। तो अगर आपको नेटल लीव्स चुभती है, मिथेनोइक एसिड बहुत ज़्यादा जलन होती है, तो आप डोक की लीव्स से उसको ट्रीट कर सकते हैं, तो ये आसपास ही मिलेंगे। ठीक है, तो उसके बाद देखिए आप students, you can see nature provides neutralization option. ये क्या कह रहे हैं कि नेचर अपने आप ही न्यूट्रलाइजेशन के ऑप्शन दे रही है कि अगर आपको नेटल लीव्स से प्रॉब्लम हो रही है, पेनफुल स्टिंग उसकी लग गई है आपको एक्सीडेंटली या जैसे भी, तो आप डोक प्लांट की लीव से उसको रब कर सकते हैं, तो वो न्यूट्रलाइजेशन प्रोसेस हो जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक टेबल बनाई गई है जिसमें दे रखा है कि नेचुरली अकरिंग एसिड्स कौन कौन से हैं। विनेगर में एसिटिक एसिड, ये आपको लर्न करना होगा। Orange contain citric acid, tamarind contains tamarind होती है इमली, tartaric acid, tomato oxalic acid, curd में या खट्टे दूध में lactic acid, lemon citric acid, ant acid, ant की जो स्टिंग होती है उसमें तो मिथेनोइक एसिड और नेटल की अभी हमने बात करी, it also contains methanoic acid. ये था हमारा स्टूडेंट्स आज का टॉपिक पीएच का। उसके बाद कुछ क्वेश्चंस हैं इसके आपके जो इनबॉक्स के, एक बार आप देख लीजिएगा इनको भी। तो सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन है कि you have two solutions A and B, दो सॉल्यूशन आपको दिए गए हैं। ए सॉल्यूशन की पीएच है सिक्स और बी सॉल्यूशन की पीएच है eight. Which solution has more hydrogen ion concentration and which of this is acidic and which one is basic. तो आप समझ सकते हैं इसे कि छः जिसकी पीएच है उसमें ऑब्वियसली ज़्यादा हाइड्रोजन आयन होंगे क्योंकि वो एसिडिक नेचर में है, और एट पीएच वाला जो है उसके पास हाइड्रोजन आयन कम होंगे क्योंकि सात से ऊपर बेसिक होता है। तो इसकी बेसिक नेचर है, it contains lesser hydrogen ions and more hydroxide ions. तो ये एसिडिक और ये basic. Next question is what effect does the concentration of hydrogen ions have on the nature of the solution. कि सॉल्यूशन की नेचर पे हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन का क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो अब तक आप इसके अच्छे से समझ गए होंगे कि जितनी ज़्यादा हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन होगी उतना ही सॉल्यूशन आपका कैसा होगा, कैसा होगा वैसा ही सॉल्यूशन एसिडिक होगा। तो थर्ड क्वेश्चन है, do basic solutions also have hydrogen ions, if yes then why they are, why they are called basic. तो ये स्टूडेंट्स मैंने आपको बताया था पीएच स्केल जब किया हमने कि बेसिक सॉल्यूशंस में भी हाइड्रोजन आयन होते हैं क्योंकि वो एक्वस होते हैं, आयनिक जो जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड है तो वो एक्वस फॉर्म है ओ OH की। वाटर की प्रेजेंस की वजह से वहाँ हाइड्रोजन आयंस भी होते हैं, लेकिन नेचर फिर भी कैसा रहता है उनका बेसिक रहता है, क्योंकि हाइड्रोक्साइड आयन वहाँ ज़्यादा है। फोर्थ क्वेश्चन है एंड लास्ट वन कि under what soil conditions do you think a farmer would treat the soil of his fields with quick lime और स्लेक्ड लाइम और चोक, कि किन कंडीशंस में कोई भी farmer calcium oxide, calcium hydroxide या कैल्शियम कार्बोनेट से अपनी सोइल को ट्रीट करेगा, कि अपनी सोइल में वो ये चीज़ें कब डालता है। स्टूडेंट्स आपको पता होना चाहिए calcium oxide and hydroxide and carbonate these are alkaline in nature, और एल्कलाइन सब्सटेंसेस वो अपनी, एल्कलाइन सब्सटेंसेस वो अपनी सोइल में डाल रहा है, it means उसकी सोइल की जो नेचर है वो कैसी होगी है, एसिडिक। एसिडिक सोइल को ओवरकम करने के लिए, न्यूट्रलाइज करने के लिए वो बेसिक चीज़ें डाल रहा है, ठीक है। तो एसिडिक केस में ये यूज़ करेगा इन सभी चीज़ों को कोई भी फार्मर। तो स्टूडेंट्स अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी, अच्छी लगी है, पसंद आई है, तो आप सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।